अब करेंगे अर्ध मत्सें इंद्रासर इसके लिए आपको टॉनराउंड करना मैट पे और अपनी टांगे सीधी खोल देनी है अपने राइट पैर को उठाके लेफ्ट गुटने के बाहरी तरफ रखेंगे राइट हाथ को पीछे रखेंगे मैट पे लेफ्ट हाथ से अपने राइट गुटने को अंदर दबाएंगे पेट को प्रेस करेंगे और साज छोड़ते वे पीछे देखेंगे breath को hold करके रखेंगे, posture hold करके रखेंगे साज भरते वे, वापस, टांग को सीधा खोल दे अपने left pair को उठाके right घुटने के बाहरी तरफ रखेंगे left हाथ को पीछे mat पे रखेंगे right हाथ से left घुटने को अंदर दबाएंगे पेट पे pressure दे, साज छोड़ते वे पीछे देखे breath को hold करके रखे, posture को hold करके रखे साज भरते वे वापस टांग सीधी कर दे अपने right pair को उठाके left घुटने के बाहरी तरफ रखेंगे right हाथ को पीछे रखेंगे mat पे left हाथ से अपने right घुटने को अंदर दबाएंगे पेट को प्रेस करेंगे और साज छोड़ते वे पीछे देखेंगे breath को hold करके रखेंगे, posture hold करके रखेंगे साज भरते वे वापस तांग को सीधा खोल दे अपने left pair को उठाके right घुटने के बाहरी तरफ रखेंगे left हाथ को पीछे mat पे रखेंगे right हाथ से left घुटने को अंदर दबाएंगे पेट पे प्रेशर दे, साज छोड़ते वे पीछे दे breath को hold करके रखे, posture को hold करके रखे साज भरते वे वापस तांग सीधी कर दे अपने right pair को उठाके left घुटने के बाहरी तरफ रखेंगे right हाथ को पीछे रखेंगे mat पे left हाथ से अपने right घुटने को अंदर दबाएंगे पेट को प्रेस करेंगे और साज छोड़ते वे पीछे देखेंगे breath को hold करके रखेंगे, posture hold करके रखेंगे साज भरते वे वापस तांग को सीधा खोल दे अपने left pair को उठाके right घुटने के बाहरी तरफ रखेंगे left हाथ को पीछे mat पे रखेंगे right हाथ से left घुटने को अंदर दबाएंगे पेट पे प्रेशर दे, साज छोड़ते वे पीछे दे breath को hold करके रखे, posture को hold करके रखे साज भरते वे वापस तांग सीधी कर दे and relax अब करेंगे मंडू कासर इसके लिए आपको turn around करके अपने घुटनों पे बैठना है इस तरह अगर आप ऐसे नहीं बैठ सकते हैं तो आप अपने hips के नीचे कोशन प्लेस करेंगे दोनों हाथों की मुठ्थी बंद करें अंगुठे अंदर की तरफ दोनों हाथ पेट पे लगाएंगे सास छोड़ते वे आप आगे जुकेंगे चेस्ट को नीज पे लगाएंगे और सर को नीचे जमीन पे सास भरते वे उपर उठेंगे सास छोड़ते वे आप आगे जुकेंगे चेस्ट को नीज पे लगाएंगे और सर को नीचे जमीन पे सांस भरते वे उपर उठेंगे सांस छोड़ते वे आप आगे जुकेंगे चेस्ट को नीज पे लगाएंगे और सर को नीचे जमीन पे सांस भरते वे उपर उठेंगे करेंगे पावन मुक्तासन इसको करने के लिए आपको अपनी पीट पे लेटना है सीधा लेटेंगे अपनी राइट टांग को उपर उठाएंगे गुटना फोल्ड करेंगे दोनों हाद गुटने के उपर सांस छोड़ते वे गुटने को चेस्ट के पास लाएंगे जिन लोगों को बैकेक है वो यहीं तक करेंगे या स्पॉंडलाइटिस है या सर्वाइकल है वो सर नहीं उठाएंगे बागी सब सर उठाके सिर को गुटने से लगाएं सांस भरते वे सर नीचे टांग नीचे अपनी लेफ्ट लेग उठाएंगे गुटने को फोल्ड करेंगे दोनों हाद गुटने के उपर रखेंगे सांस छोड़ते वे गुटने को चेस्ट के पास लाएंगे और सिर को गुटने से लगाएंगे साज भरते वे बापस अपनी दोनों टांगे उठाएंगे घुटने फोल्ड करेंगे दोनों हाथ घुटनों के ऊपर साज छोड़ते वे घुटने को चेस्ट के पास लाएं और सिर को घुटने के बीच में साज भरते वे सर नीचे टांगे नीचे and relax right leg up fold your hands on your knee exhale and touch your head on the knee hold the breath hold the posture inhale head down leg down inhale take your left leg up bend your knee your hands on top of your knee exhale touch your head on the knee inhale head down leg down both legs up fold both arms on top of your knee exhale bring your head in between your knees inhale head down legs down right leg up fold your hands on your knee exhale and touch your head on the knee hold the breath hold the posture inhale head down leg down inhale take your left leg up bend your knee your hands on top of your knee exhale touch your head on the knee inhale inhale head down leg down both legs up fold both arms on top of your knee exhale bring your head in between your knees inhale head down legs down and relax and relax I hope you will enjoy this practice I hope you will enjoy this practice Namaste fast and widen what you want if you will enjoy this practice through in between your knee andpper With your knee झाल झाल